तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो आज मैं यहाँ पे पशुओं को चराने आया हूँ थोड़ा सा घर के पीछे की ओर, जंगल की साइड। तो ज़्यादा दूर नहीं है, यहीं पे अपने घर के पीछे और है। और यहाँ पे जो है तीन पशु रखे हैं, इनको चराने यहाँ पे आया हूँ। एक गाय है और दो उनके इसके बछड़े हैं। ज़्यादा दूर नहीं है, इधर ही घर के पीछे नीचे आप देख सकते हैं घर भी दिख रहा है। तो इसके पीछे इधर ही पशुओं को चराने आया हूँ। इनको चराने के लिए ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इधर ही चारों ओर, घर के चारों ओर जो है बहुत सारा जंगल है। वैसे तो ये खेत है, लेकिन अब जंगल में परिवर्तित हो चुके हैं, कोई इनको खेत नहीं बोलेगी। आप देख सकते हैं किस तरह से इसमें पेड़ लग चुके हैं, रई केल केल के पेड़ है, रई के पेड़ है, इस तरह से कांटे हैं और झाड़ियाँ हैं। यह पूरी तरह से जंगल में परिवर्तित हो रहे हैं, पर वास्तव में क्या है, ये खेत है। और यहीं पे जो है मैं खेत में जो है इन पशुओं को चराने के लिए लाया हूँ। यहाँ पे आप देख देख पा रहे होंगे। अब थोड़ी देर बाद जो है मैं यहाँ से नीचे खेत की ओर जाऊँगा और वहाँ पे rajmaha के खेत में जो घास लगा होता है rajmaha के साथ एक्स्ट्रा, उसको निकालूँगा। तो ये जो मेरे पीछे आप सारा एरिया देख पा रहे होंगे, ये सारे जो है खेत है, इसमें बहुत सारी झाड़ियाँ उग चुकी है और ये सारे केयरलेस खेत है, इसमें कोई भी जो है बिजाई नहीं की जाती है और इसमें अब झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ उगी हुई है। जैसे कि आप यहाँ से नीचे देख पा रहे होंगे, यहाँ से नीचे थोड़ा है क्योंकि यहाँ पे हम खेती बाड़ी करते हैं। इसमें सेब भी थोड़े बड़े बड़े हो चुके हैं और कई प्रकार की फसलें भी जाती है, गेहूँ, जौ, धान, मक्की, सब कुछ इसमें भी जाता है। लेकिन यहाँ पे जो है कुछ भी नहीं भी जाता है। ये वाली भूमि अब पूरी तरह से बंजर हो चुकी है, इसमें आप देख पा रहे होंगे। तो गाइस अब हम चलते हैं rajmaha के खेत की ओर, जहाँ पे हम rajmaha के खेत में जो है rajmaha के साथ जो एक्स्ट्रा kharpatbar जिसको बोलते हैं वो उगा होगा, उसको हटाएंगे। और ये जो झाड़ियाँ आपको मेरे हाथ में दिख रही होगी, इनको लेके भी मैं खेत को जाऊँगा, क्योंकि जो rajmaha है उसमें सहारे के लिए जो है इनको लगाया जाता है, जैसे कि जो हमारी rajmaha है इसके ऊपर जा सके। तो गाइज़ यहाँ पे मैं पहुँच चुका हूँ अपने खेत में, जहाँ पे जो है rajmaha बीजी हुई है। आप देख सकते हैं पूरे खेत में यहाँ से परे जो जितना भी आपको खेत दिख रहा है इसमें पूरे में rajmaha बीजी है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे पूरा rajmaha के बीच से जो है घास हटा दिया गया है और सिर्फ आपको rajmaha ही इसमें दिखेगी। अब इसमें क्या है कि वो जो झाड़ियाँ आपको दिख रही थी जिनको मैं साथ लेकर आया था, वो इसमें लगाने को बाकी है। तो यहाँ तो जो है इसके लिए rajmaha के लिए सहारा लाने लगाने के लिए तैयार हो चुकी है rajmaha, लेकिन यहाँ से आगे जो खेत बचा है उसमें अभी घास निकालने को है, kharpatbar जो हटाने को अभी बाकी बचा है, तो आज मैं उसी को हटाऊंगा। यहाँ से आगे अभी इतना बड़ा खेत और बचा है जिसमें से हमने kharpatbar को हटाना है। यहाँ पे मैं आपको नज़दीक से दिखा देता हूँ, इसमें वही घास लगा है जो पीछे मैंने जिसमें स्प्रे की थी कि वो kharpatbar ना चीकी, वही जिसको हम क्वाई बोलते हैं पहाड़ी लैंग्वेज में, यही घास आप देख पा रहे हो, यही इसमें पूरे खेत में लगा हुआ है। और इसको हम हटा लेंगे जिस तरह से यहाँ से हमने पीछे पूरा घास हटा दिया है और इस साइड को अभी हटाने को बचा है। तो गाइस अभी मैं ये kharpatbar हटाने का कार्य शुरू कर देता हूँ। बाकी अब कल नेक्स्ट वीडियो में कल मिलते हैं, तब तक के लिए अलविदा।